मैजिक देखना तो सभी को पसंद है, परंतु मैजिक करना बहुत ही मुश्किल काम है। यह है 33 वर्ष की मेंटालिस्ट मैजिशियन suhani shah, जो फर्स्ट स्टैंडर्ड के बाद स्कूल नहीं गई, परंतु पांच किताबें लिख चुकी है। यह पलक झपकते ही आपके मन की बात पढ़ लेती है। ये आपका फोन का पासवर्ड भी पता कर सकती है। इन्होंने अपने जादुई कारनामों से पूरी दुनिया में अपना और अपने देश का डंका बजाया है। सात साल की उम्र में अपना पहला स्टेज शो करने वाली suhani shah आज देश और दुनिया में किसी पहचान की मोहताज नहीं है। उन्होंने बड़े बड़े मैजिक शो किए हैं और निरंतर कर रही है। आज के इस आर्टिकल पर हम suhani shah के जीवन के बारे में विस्तार से बात करेंगे। जन्म 29 जनवरी 1990, उम्र 34 वर्ष, उदयपुर। पुस्तकें unleash your hidden powers. Channel suhani shah। कुल व्यूज आठ सौ इकतालीस दशमलव तीन शून्य million. Suhani Shah net worth approx two two three crores. Suhani Shah का जन्म और परिवार। suhani shah का जन्म 29 जनवरी 1990 को उदयपुर, राजस्थान में हुआ था। शुरुआत में उनके पिता चंद्रकांत शाह अहमदाबाद, गुजरात में कपड़ों के निर्यातक तथा मां स्नेहलता शाह डिजाइनर थी। बाद में किन्हीं कारणों से चंद्रकांत शाह ने गारमेंट एक्सपोर्ट का बिजनेस बंद कर दिया और वह फिटनेस में चले गए। आज वह एक अच्छे फिटनेस ट्रेनर तथा कंसल्टेंट है तथा सुहानी की मां स्नेहलता शाह अब एक हाउसवाइफ बन चुकी है। suhani shah बताती है कि उनकी परवरिश अहमदाबाद, गुजरात में ही हुई है। उनके परिवार का माहौल बहुत अच्छा और सकारात्मक था। suhani shah के परिवार में उनके मम्मी पापा तथा उनका एक बड़ा भाई और उनकी भाभी भी है। जीवन में हर सफलता का एक मूल्य चुकाना होता है। सुहानी को अपनी जादुई सफलताओं के लिए अपनी शिक्षा का मूल्य चुकाना पड़ा था। जादू सीखने और उसे करने में व्यस्त होने के कारण वह पहली कक्षा के बाद विद्यालय नहीं जा पाई और उनकी प्रारंभिक शिक्षा ही शुरू होते ही खत्म हो गई। परंतु सुहानी कहती है कि जो पढ़ना चाहता है वह स्कूल जाए बिना भी पढ़ सकता है। स्कूल एक बहुत अच्छा माध्यम है पढ़ने और सीखने का, परंतु जो व्यक्ति नहीं पढ़ना चाहता उसे आप दुनिया के सबसे अच्छे स्कूल में भी डालेंगे तो भी वह फेल होकर आएगा। सुहानी बताती है कि तेरह साल की उम्र में जब उनका शो ठीक ठाक चलने लगा था, तब शो के बाद दिन में उन्हें काफी टाइम मिल जाता था, जिसमें उन्होंने अपनी टीम के लोगों से एक एक करके चीजें सीखी। जैसे कि उनकी स्टेज का पर्दा खींचने वाला एक चौथी पास व्यक्ति था, जिससे उन्होंने बेसिक गणित का ज्ञान लिया। उनकी टीम की एक और मेंबर से उन्होंने अंग्रेजी सीखी। इस तरह करके अपने आसपास एक पॉजिटिव वातावरण में रहते हुए सारी चीजें सीख ली।
suhani shah, जादू की परी का जादुई सफर। जब सुहानी पहली कक्षा में पढ़ती थी तभी उन्होंने एक जादू का शो देखा जो उन्हें इतना अच्छा लगा कि उन्होंने खुद जादू सीखने और उसे करने की ठान ली। उन्होंने जादू की एक छोटी सी ट्रिक सीख ली और अपने घर वालों को खुद को जादूगर बनाने के लिए प्रेरित करने लगी। छह साल की उम्र में उन्होंने अपने पिता को इम्प्रेस करने के लिए उन्हें जादू करके दिखाया जो कुछ इस प्रकार था। सुहानी में अपनी आंखों पर गुथे हुए आटे की पत्ती तथा रुमाल बांध ली जिससे कि उन्हें दिखाई ना दे और अपने पिता से स्लेट बोर्ड पर कुछ लिखने को कहा। उनके पिता चंद्रकांत शाह फ्लैट बोर्ड पर जो भी लिखते थे सुहानी बिना देखे ही बता देती थी कि उन्होंने क्या लिखा है। उनके पिताजी ने बार बार इस बात को चेक किया कि उनकी बेटी कहीं चीटिंग तो नहीं कर रही है, परंतु वह चीटिंग नहीं कर रही थी। उनके पिता इस बात से बहुत प्रभावित हुए और अपनी बेटी को जादूगर बनाने के लिए तैयार हो गए। कठिनाइयां। सुहानी बताती है कि शुरुआत में उन्हें जादू सीखने के लिए कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। तेरह साल की उम्र में महाराष्ट्र के अकोला में सुहानी आंख पर पट्टी बांधकर गाड़ी चलाती थी। उनका पैर मुश्किल से पहुंचता था। वह गाड़ी के दरवाजे निकाल देते थे ताकि बाहर से लोग उन्हें देख सके और शक न हो कि अंदर गाड़ी कोई और चला रहा है तथा वे ट्रैफिक एरिया में गाड़ी चलाती थी। कम उम्र होने की वजह से उन्हें एक बार पुलिस ने कोर्ट में भी डाला था। suhani shah ने अपने करियर का पहला स्टेज शो 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे को गुजरात में अहमदाबाद के ठाकुर भाई देसाई हॉल में किया था और अपने पहले ही शो के बाद वह लोगों के दिलों पर राज करने लगी थी। उस वक्त उनकी उम्र सात साल थी। Suhani Shah, the Indian mentalist magician. धीरे धीरे सुहानी देश के अलग अलग शहरों में अपना जादू का शो करने लगी। उनकी एक अच्छी टीम बन गई। suhani shah ने अब तक अपने जीवन में देश तथा दुनिया के अलग अलग शहरों में 6000 से भी अधिक स्टेज मैजिक शो कर चुकी है। आपने दुनिया के दिग्गज जादूगरों की धरती अमेरिका में भी भारत का तिरंगा लहराया है और अपने हुनर के दम पर देश का नाम रोशन किया है। suhani shah को पहली बार ऑल इंडिया मैजिक एसोसिएशन ने साल 2017 में जादू की परी की उपाधि दी थी। उनके जादू के टोटके देखने के बाद उन्हें यह उपाधि दी गई थी। तब से उनके सभी प्रशंसक उन्हें प्यार से जादू की परी कहते हैं। अपने करियर की शुरुआती दिनों में suhani shah एक इल्यूजनिस्ट हुआ करती थी। बाद में उन्होंने इस प्रोफेशन को बदल दिया और मेंटलिस्ट बन गई, जो अब लोगों का माइंड रीड करने का इल्यूजन क्रिएट करती है। suhani shah की अन्य योग्यताएं। जादू के साथ साथ सुहानी ने अपने जीवन में और भी कई चीजें ट्राई की, जैसे कि उनके बड़े भाई स्पोर्ट्स में स्विमिंग चैंपियन थे, उन्होंने भी उनके साथ स्टेट लेवल स्विमिंग की है और चैंपियन रह चुकी है। साथ ही उन्होंने सात साल की उम्र में कंप्यूटर में डिप्लोमा भी लिया हुआ है। उस टाइम वह भारत की यंगेस्ट कंप्यूटर डिप्लोमा होल्डर थी।